तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Fantasy Point Cricket में। और दोस्तों कही जाए तो ईसाई टी टेन दोस्तों कवर करने जा रहे हो दोस्तों हंगरी वर्सेस आप गेचा के बीच में मैच हो है, तो इस वीडियो को आप ध्यान देखना। बात करें कौन से प्लेयर को आपको टीम में कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है और कौन रहेगा दोस्तों आज की इस मैच का बेस्ट कैप्टन वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। अब देखो भाई यहाँ पर दोस्तों इस वाले सीरीज का दोस्तों ये मैच नंबर वन होगा। बात करें दोस्तों वेन्यू की तो जीबी ओल में मैच होगा। देखो सारी चीजें दोस्तों सेम रहेगी, जो लास्ट ये हंगरी टी टेन हुआ दोस्तों वो सब कुछ सेम है, विकेट सेम रहेगा, सारे ऑलमोस्ट चाहिए दोस्तों, स्टाफ सब सेम रहेगी, बस चेंजेस क्या रहेंगे दोस्तों वो रहेंगे टीम में चेंज रहेंगे। अब देखो ये जो टीम्स खेलेगी दोस्तों वो जो है नेशनल लेवल की टीम्स खेलेगी, लाइक मतलब इनमें भी होता है कि बड़े बड़े मतलब जो टीम्स होते हैं, लाइक एक मतलब ग्रुप की कंट्री होती है, लाइक वैसा दोस्तों यहाँ पर ये टीम्स रहेगी। ये मतलब लीग टीम नहीं है ये दोस्तों, यहाँ पर नेशन टीम से लाइक हंगरी खेलेगी, काफी सारी टीम्स खेलेगी, ठीक है। अब देखिए पिच दोस्तों है जीबी ओवल, और इस पिच की बात करें कंडीशंस की तो देखो भाई जितना हमने आ, आ, दोस्तों ईसीएस हंगरी टी में देखा उसके अकॉर्डिंग अगर इस पिच को थोड़ा सा समझा जाए तो बैटिंग को सूट करती है विकेट, बैटिंग को काफी अच्छा सपोर्ट मिलता है, लाइक हम बैटिंग फ्रेंडली विकेट मानेंगे, जिसमें दोस्तों यहां पर की जाए तो हंड्रेड हंड्रेड प्लस रन आपको स्कोर बनते दिखेंगे, मतलब सौ से ऊपर ही स्कोर होगा, एक सौ बीस बन सकता है, एक सौ चालीस बन सकता है, एक सौ सत्तर बन सकता है, ऐसे रन बनेंगे इस विकेट पे, ये चीज क्लियर रखिएगा। और बाकी टोटल विकेट्स की बात करें इस दोस्तों यहां पर ग्राउंड पे तो देखिए बयालीस विकेट यहां पर पेसर्स ने चटकाए और सिर्फ एक विकेट यहां पर स्पिनर्स ने चटकाए। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बोलूंगा कि ईसीएस हो चाहे ईसीआई टी टेन हो, सब में मैंने एक चीज हमेशा नोटिस किया कि भाई यहां पर पेसर्स का कद बहुत ऊंचा रहता है, ऑलमोस्ट अस्सी से नब्बे परसेंट विकेट्स भाई पेसर्स ले जाते हैं, तो स्पिनर्स को अगर आप इग्नोर करके भी चलोगे तो चलेगा दोस्तों, ज्यादातर पेसर्स और भाई यहां पर बैटर्स ऑलराउंडर्स पे फोकस कीजिएगा, स्पिनर्स को इग्नोर करके भी चलोगे तो चलेगा, ठीक है। अब देखो भाई यहां पर दो टीम्स के बीच की अगर बात करें हेड टू हेड मैच की तो देखो तीन मैच हुआ जिसमें क्रोएशिया ने दो मैच विन किया और हंगरी ने दोस्तों यहां पर एक मैच विन किया, मतलब थोड़ा सा क्रोएशिया का पलड़ा भारी रहेगा। अब इनके रिसेंट फॉर्म देखोगे तो भाई देखो यहां पर हंगरी की जो टीम है लास्ट के पांच में से दो मैच इनके लॉस गए, तीन मैच विन किया, और क्रोएशिया की बात करें तो एक मैच इनका नो रिजल्ट है और बाकी दो मैच विन हुआ, दो मैच इनका लॉस हुआ, ये इनका पूरा दोस्तों डिटेल्स रहेगा, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज है दोस्तों कि अभी तक आपने टेलीग्राम जैसे ज्वाइन नहीं किया तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम पे जुड़ना है, क्योंकि फाइनल जो अपडेट रहेगा आपको टेलीग्राम में मिलेगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, सबसे पहले जुड़ जाइएगा, फाइनल अपडेट आपको वहीं मिलेगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों डिटेल्स की अगर बात करें तो हंगरी टीम की दोस्तों प्लेइंग इलेवन प्लस इनके स्टेट्स की बात करें, देखो बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे थे भाई कि हमें वन बाय वन प्लेयर के स्टेट्स नहीं देखना भाई, हमें एक साथ चाहिए सब कुछ एकदम क्लैरिटी के साथ चाहिए, तो चलो भाई नए फॉर्मेट के साथ में आ गए। देखो आप बोलो और मैं भाई चेंजेस ना करूं ये हो नहीं सकता भाई, बस आप भाई हुक्म करो, सारी चीजें दोस्तों यहाँ पर हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर वी वीरेंद्र की बात करें, आपको विकेट कीपर सेक्शन में विनोद के नाम से दिखेगा। देखो भाई इन्होंने जो है उन्यासी गेम में इक्कीस रन बत्तीस का औसत है, प्लस इन्होंने कितना बारह विकेट चटका है, काफी अच्छे प्लेयर है। अगर आपने ये ईसीएस टी टेन कवर किया होगा जो लास्ट हुआ उसमें इनको आपको खेलते देखा होगा, बहुत शानदार खेला है, विकेट्स लिए भाई ने, रन बनाए, जरूर टीम में रख सकते हो। रशीद की बात करें भाई एक और कमाल के प्लेयर, छियासठ मैच में इक्कीस सौ पचहत्तर रन चौवालीस का औसत है, चौसठ विकेट चटका है, बहुत भयंकर प्लेयर रहेगा। ओपन किया था लास्ट जो ईसीएस टी टेन हुआ, और भाई साथ ही साथ दोस्तों दो ओवर की बॉलिंग करेगा, जरूर आप टीम में रख सकते हो। एम अहमसद की बात करें तो भाई तेरह मैच में दो सौ अठहत्तर पच्चीस का औसत है, नौ विकेट है, एक और ट्रंप कार्ड प्लेयर जिसको आप टीम में रख सकते हो। हालांकि बहुत लोग इसको पिक कर रहे हैं, आप भी पिक करके चलो, ठीक है। फसरत की बात करें तो चौवन मैच में दोस्तों पांच सौ चौदह रन का स्कोर किया, कुछ खास ऑप्शन नहीं रहेगा, सीधा ड्रॉप कीजिएगा। घानी की बात करें भाई तो उनसठ मैच में नौ सौ चौदह रन प्लस इक्कीस का औसत है, प्लस छत्तीस विकेट है। अब देखिए ऑन एन एवरेज प्लेयर नजर आता है दोस्तों। अभी ये उस, उस टाइप का प्लेयर नहीं कि मतलब लेंगे तो लेंगे भाई, नहीं, आप चाहो तो ड्रॉप भी कर सकते हो, आप चाहो तो इसको रख भी सकते हो, मतलब इसका फिफ्टी फिफ्टी का माजा रहेगा, ठीक है। अब देखो एमडेस फोंटाने की बात करें तो भाई लास्ट जो सीरीज हुआ ईसीएस हंगरी का भाई बहुत ज्यादा कमाल इनका पहुंच रहा था, खास करके बॉल से बहुत ज्यादा सक्षम थे और बैट से भी थे, तो भाई हमें रखना पड़ेगा। घानी से ज्यादा बेटर दोस्तों यहां पर ये रहेंगे, बयालीस मैच में दो सौ संतानवे, सत्ताईस का औसत है, पंद्रह विकेट, ध्यान रखिए दोस्तों यहां पर की जाए तो ये प्लेस रहेंगे। अब दोस्तों हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों यहां पर मध्यान्ह की बात करें तो भाई देख सकते हो उनसठ मैच में छह सौ बाईस रन प्लस बाईस का औसत है, चालीस विकेट चटकाए इन्होंने। प्रसार की बात करें सत्तर मैच में छह सौ इक्यानवे रन तेईस का औसत है, बासठ विकेट चटकाए है। खामशर की बात करें तो देखो भाई इनके बारे में मुझे लगता नहीं कुछ बोलने की जरूरत है। अगर आपने एक भी मैच कवर किया होगा ईसीएस हंगरी टी टेन का तो वो, वो चीज आपको पता होगा भाई शमशर कैसा प्लेयर है। भाई देखो ये मिडिल ऑर्डर का बैटिंग करेगा, प्लस कंफर्म आपको दो ओवर की बॉलिंग करके देगा, बैटिंग से भी सक्षम है, बॉलिंग से भी सक्षम है। मेरे को स्टेट्स पता नहीं भाई एडिटर ने क्यों स्टेट्स नहीं डाला, I think so उसको नहीं मिला होगा, बट हमें तो भाई पता है कि भाई ये क्या कर सकता है। भाई हम तो जान रहे भाई, हम डेली मैचेस कवर कर रहे हैं, आप भी देख रहे हो भाई, हम भी कवर कर रहे हैं, तो हमें पता भाई शमशर कैसा प्लेयर है, भले इसके स्टेट्स दिखे ना दिखे, हमें पता ये प्लेयर कैसा भाई दो ओवर की बॉलिंग करेगा और तीन चार नंबर पर बैटिंग करेगा, कमाल का प्लेयर रखना बनता है, ठीक है। ब्रोहन की बात करें भाई तो यहां दोस्तों उनसठ मैच में तीन सौ संतानवे रन पंद्रह का औसत चौंतीस विकेट ग्रैंड लीग में। जैकब की बात करें सैंतीस मैच में दो सौ अंठावन तेईस का औसत है और अड़तीस विकेट चटकाए। श्योर आप दोस्तों यहां पर की जाए तो स्मॉल लीग टीम में ले सकते हो, ठीक है। अब देखिए हंगरी की तरफ से अगर प्लेस की बात करें तो रविंद्र राम को ट्राई कर सकते हो, रशीद को, एमस्वत को ट्राई कर सकते हो और फोंडासे को ट्राई कर सकते हो। ये चार प्लेयर देख लीजिए आपको टीम में रखना ही रखना है, इन दोनों को चाहो तो आप ड्रॉप करके भी चल सकते हो, ठीक है। इधर से दोस्तों कही जाए तो आप जैकब को ट्राई कर सकते हो और बाकी शमशर को ट्राई कर सकते हो। बाकी ये सब जो प्लेयर रहेंगे दोस्तों वो फिफ्टी फिफ्टी वाले प्लेयर्स है, रखो या ना रखो आपको ऊपर डिपेंड करेगा, बट जो मैंने टिक लगाया प्लेयर पे वो कंफर्मली आपके टीम में होने चाहिए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों सेकंड टीम की बात करेंगे। अब देखिए क्रोएशिया की बात करें भाई प्लेइंग इलेवन की, तो भाई देखो आपको दोस्तों डी स्टेन दिखेंगे। इनकी अगर बात करें भाई तो देख सकते हो पचपन मैच में छह सौ ये आठ सौ रन, उन्नीस का औसत है, दो विकेट है। बहुत ज्यादा भाई कामयाब तो नहीं लगते क्योंकि हमने जो पिछले कुछ लीग्स देखे थे इनको खेलते हुए तो भाई वहां पर मेरे को उतना ये इंप्रेसिव नहीं लगे, तो फिलहाल तो मैं ज्यादा इनको एफर्ट डालने को नहीं बोलूंगा क्योंकि इनसे भी अच्छे अच्छे प्लेयर्स है, ठीक है। आप देखो भाई यहाँ पर साउथ डिस्बी की बात करें तो देख सकते हो 121 मैच में अट्ठाईस सौ उन्यासी रन है, तीस का औसत है, सैंतालीस विकेट है, जरूर टीम में रखिएगा, अच्छा कर देखेंगे। वडल की बात करें भाई तो बाईस मैच में दो सौ छियालीस रन है, प्लस बीस का औसत है, जीरो विकेट है भाई, फिफ्टी फिफ्टी चांस रहेगा। और बाकी बुयान की बात करें इक्यानवे मैच में पंद्रह सौ चौसठ रन प्लस पच्चीस का औसत है और सड़सठ विकेट है, आप जरूर इसको टीम में रखिएगा, ठीक है। अब भाई यहाँ पर मगारे की बात करें तो देखो पिछला जो सीरीज हुआ था जिसमें मगारे थे इस टीम के मतलब साथ खेल रहे थे भाई, तो यहां पर हमने देखा था कि प्लेयर तो ये सही है, ऐसा नहीं बोलूंगा कि प्लेयर खराब है भाई, बट दिक्कत वाली बात है कि उतना इसको चांस नहीं दिया गया था जितना दोस्तों यहां पर जो पिछले कुछ लीग्स हुए थे उसमें चांस मिला था। लास्ट जो ये लीग खेला था उसमें उसको चांस नहीं मिला, बट देखते I hope so इस गेम में मतलब चांस मिले। चौवन मैच में नौ सौ इकहत्तर रन, पच्चीस का औसत, चौबीस विकेट, भाई कमाल का प्लेयर है, बस इसको चांस मिलना चाहिए, ठीक है। अब देखिए एस ग्रोवर की बात करें सतहत्तर मैच में बारह सौ छियालीस रन है, बाईस का औसत है, पांच विकेट है, ग्रैंड लीग चॉइस प्लेयर रहेंगे दोस्तों। अगर बैटिंग ऊपर दिखे तब आप ले सकते हो भाई, अदरवाइज यहां पर ड्रॉप करके भी चल सकते हो, ठीक है। अब देखो तोमर की बात करें तो भाई एटी नाइन मैच में बारह सौ चौसठ, बारह सौ चौदह रन है, तेईस का औसत है, संतावन विकेट। देखिए दोस्तों आप लोग इनको इग्नोर कर सकते हो क्योंकि आपको लगेगा कि अरे भाई मात्र ये मतलब नवासी गेम में संतावन विकेट अच्छा बॉलर नहीं है भाई। देखो इनका जो है मेन पावर बॉलिंग से है, बॉलिंग से हमेशा एक दो विकेट ले ही लेते हैं, आप टीम में रख सकते हो। फरहाद की बात करें संतावन मैच में भाई साठ विकेट है, ट्रम्प कार्ड रहेगा। फिर दोस्तों एन अहमद की बात करें सड़सठ मैच में पैंतालीस विकेट है। अब आपको भी यहां भी लग रहा होगा कि अरे यार उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक कमाल का प्लेयर है भाई, क्योंकि पिछला जो भाई सीजन हुआ था उसमें मैंने इनको खेलते देखा था, कमाल का प्लेयर भाई, लगातार विकेट लेता है। त्यागी की बात करें सत्तर मैच में इकतालीस विकेट है और अफरीदी की बात करें तो इक्यावन मैच में उनतीस विकेट है। तो भाई ये देखो सबके स्टेट्स हमने आपको दिया, ठीक है। अब देखिए दोस्तों भाई सबसे बड़ा सवाल होता है कि भाई इन क्रोएशिया की तरफ से कौन से कौन से प्लेयर को हम टीम में ले सकते हैं। तो भाई देखो भाई डिस्बी रहेगा, फिर बुलियान को ट्राई कर सकते हो, मगारे को ट्राई कर सकते हो, तीन प्लेयर्स यहाँ रहेंगे। बाकी जो ये प्लेयर्स आप देख रहे हो भाई इनको आप थोड़ा सा मतलब जो है आप फिफ्टी फिफ्टी रखो भाई, अपनी ग्रैंड लीग की टीम इसमें रोटेट कर सकते हो। बाकी इधर से देखोगे तो तोमर होना चाहिए, अहमद होना चाहिए और फिर दोस्तों यहाँ पर की जाए तो अफरीदी होना चाहिए, ये तीन प्लेयर्स यहाँ रहेंगे। और भाई मैंने टोटल प्लेयर्स के बारे में बता दिया। अब चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं टीम टीम की बात करें भाई आज के दोस्तों यहाँ पर टीम सेक्शन में, और देखो भाई ये हमारी डेमो टीम रहेगी दोस्तों, Final Team तो आपको टेलीग्राम में मिलेगा, ये चीज आपको पता भाई। तो ये डेमो टीम आप सेट कर लो, कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर लो, Final Team में दोस्तों टेलीग्राम पे आ जाओ क्योंकि सबसे बड़ा अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिलता है, ये चीज आपको पता है, ठीक है। अब देखिए भाई यहाँ पर रशीक हमारे लिए रहेंगे एज अ कैप्टन, बुलियान को एज अ वाइस कैप्टन, दोनों में सेफ ऑप्शन के साथ गया हूं क्योंकि जब प्लेयर अच्छे हो तो रिस्क लेना दोस्तों बेवकूफी होता है। तो फिलहाल दोस्तों यहां पर बिल्कुल हम सेफ ऑप्शन के साथ चलेंगे। हालांकि ऐसा नहीं कि मतलब सिर्फ यही दो ऑप्शन है जो हमारे पास अवेलेबल रहेंगे, जो सबसे अच्छे रहेंगे, और भी ऑप्शन है लाइक दोस्तों यहां पर की जाए तो अब दोस्तों यहां पर शमशर को ट्राई कर सकते हो, मगारे को ट्राई कर सकते हो, एमसवत को ट्राई कर सकते हो, रविंद्र रहेगा।
अगर इस टीम से अगर देखा जाए भाई दोस्तों यहाँ पर हंगरी की तरफ से तो भाई रशिक है, फिर एमस्वत है और भाई विनोद है। ये तीन मेरे को सबसे कमाल के ऑप्शन लगते हैं जिनको आपको ट्राई करना चाहिए। और इधर दोस्तों यहाँ पर ये रहेगा, ये रहेगा और ये रहेगा भाई, मतलब टोटल ये सिक्स ऑप्शन रहेंगे जिनको आज की इस मैच में चाहो तो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन दे सकते हो, बड़ा काम करके दे सकते हैं। अब देखिए स्मॉल लीग का फंडा देखोगे तो भाई यहाँ पर क्लियर रहेगा दोस्तों, स्मॉल लीग के लिए ये रहेंगे, ये रहेंगे और फिर दोस्तों यहाँ पर ये रहेगा। बस ये तीन ऑप्शन मेरे दिमाग में सबसे बेस्ट लगते हैं जिनको स्मॉल लीग में कुछ ना कुछ बना सकते हो। बाकी चलिए दोस्तों मिलते हैं टेलीग्राम पे Final Team के साथ में दोस्तों।